तो अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये भी काइनेमेटिक्स का है और टेंथ अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में ये पूछा गया था। ठीक, तो ये जो क्वेश्चन है कहा गया है ball is thrown upward with initial velocity v naught, है ना, from surface of earth. The motion of the ball is affected by a drag force equal to gamma m v square. जैसे बॉल है, अगर बॉल को ऊपर किसी वेलोसिटी v से फेंका गया है, इनिशियल वेलोसिटी इसका v not है, किसी जनरल टाइम कोई इंस्टेंट ले लेते हैं, मान लेते हैं उस टाइम पर ये v velocity चल रहा होगा, है ना, क्योंकि एक्सेलरेशन डी एक्सेलरेशन होगा तो इसकी वेलोसिटी चेंज होगी, चेंज होगी तो मान लिया किसी इंस्टेंट पर इसकी वेलोसिटी v है ऊपर की तरफ, अगर ऊपर की तरफ है तो ड्रैग फोर्स जो है ये लगेगा नीचे, और ये drag force gamma m v square बताया गया है, जहां पर m मास है v velocity है ना, m मास है v velocity है और गामा कोई कांस्टेंट है, साथ में mg force भी लगता है नीचे, है ना। अब आगे का आ गया time taken by the ball to rise to its zenith. Zenith का मतलब हो गया मैक्सिमम हाइट तक जाने में कितना टाइम लेगा, है ना। तो मैक्सिमम तक जाने में कितना टाइम लगा पता कर सकते हैं। देखेंगे कि दोनों फोर्स इस पर नीचे लग रहे हैं, mg भी नीचे लग रहा है, ड्रैग फोर्स भी नीचे लग रहा है, जबकि ये जा रहा है ऊपर, तो ये एक्चुअली में डी एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेंगे, है ना। तो इसका इक्वेशन ऑफ motion लिखें, जैसा कि हम लोग लॉज ऑफ motion में करते हैं, फोर्स बाई मास करके एक्सेलरेशन निकालते हैं। mg force लग रहा है, गामा एम we square ये फोर्स लग रहा है, ये होना चाहिए मास इंटू एक्सेलरेशन। तो जो एक्सेलरेशन है वो हो गया g plus gamma v square. Actually में ये डी एक्सेलरेशन है, इसलिए इसको लिखना चाहिए minus d v by d t is equal to g plus gamma v square, है ना। ये एक्चुअली में डी एक्सेलरेशन है, वेलोसिटी के ऑपोजिट है, इसलिए माइनस साइन हमने लगाया। तो ये हो जाएगा d v divided by g plus gamma v square. एक तरह के वेरिएबल एक साइड में लाएंगे तभी हम लोग इंटीग्रेशन कर सकते हैं। तो इधर v था तो v वाला टर्म इधर पूरा ले आया इधर, और इधर चले गया dt, है ना, आगे माइनस साइन लगा देते हैं। अब इसको हमें इंटीग्रेट करके वो टाइम का वैल्यू निकालना है। क्वेश्चन में कहा गया कि इनिशियली उसको v not velocity से प्रोजेक्ट किया गया था, तो जब टाइम जीरो था तो वेलोसिटी था v not, जब टाइम t हुआ तो वेलोसिटी हो जाएगा v यानी कि जीरो। ये वो टाइम है जब ये मैक्सिमम हाइट पर पहुंचा है। जब मैक्सिमम हाइट पर पहुंचेगा तो टाइम मान लिया t और वेलोसिटी हो गया जीरो। ठीक, तो इसको हमें इंटीग्रेशन करना है, तो पहले इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। dv divided by, इसमें से अगर मैं गामा बाहर कॉमन ले लेता हूँ तो ये हो जाएगा g by gamma plus v square, है ना, ये हो जाएगा is equal to minus d t zero to t। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं इस तरह से one by gamma d v divided by under root g by gamma का होल स्क्वायर, क्योंकि एक्चुअली में यहाँ पर रूट नहीं है तो मैंने रूट लगाया, स्क्वायर किया, प्लस we square, है ना, ये हो गया is equal to minus d t zero to t और यहाँ पर we not to zero. ठीक, अब इसका इंटीग्रेशन हम लोग कर सकते हैं। एक फॉर्मूला होता है d x by x square या a square plus x square हो तो इसका इंटीग्रेशन होता है one by a tan inverse x by a, ये होता है। तो ये फॉर्मूला हम लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं। यहाँ पर a के जगह पर क्या है, ये वाला टर्म है रूट जी बाई गामा, और x के जगह पर v है क्योंकि v variable है। तो लेफ्ट हैंड साइड में इंटीग्रेशन से आएगा एक तो वन बाई गामा पहले से था कांस्टेंट, ठीक, वन बाई गामा था, एक आएगा one by a, one by a, a क्या है under root g by gamma, under root g by gamma ये आएगा। फिर उसके बाद आएगा tan inverse x by a, x क्या है v है और a ये है, है ना, तो ये हो जाएगा v into under root gamma by g, ये आ जाएगा। इसमें हम लोग लिमिट रखेंगे we not से जीरो, लिमिट वैसे यहां रखना चाहिए we not से जीरो, और राइट हैंड साइड में देखेंगे dt का इंटीग्रेशन आएगा t, limit रखने के बाद भी, तो ये हो जाएगा माइनस टी। तो अब देखेंगे ये गामा है, ये रूट गामा है, कैंसिल होगा तो इधर आ जाएगा रूट गामा बाई, है ना, या ये हो जाएगा one by root gamma into g into tan inverse v के जगह पर we not आ जाएगा, तो यहाँ पर tan inverse under root gamma by g into v naught, ये आ गया टोटल टाइम। यहाँ पर एक्चुअली में माइनस टी है, तो t का जो वैल्यू है ये लिमिट रखने का, पहले जीरो रखेंगे फिर we not रखेंगे, तो यहाँ पर एक माइनस साइन आएगा, वो माइनस साइन इस माइनस साइन से कैंसिल हो जाएगा, तो टाइम का जो वैल्यू है वो ये आएगा, ठीक है। अब देखेंगे कौन सा ऑप्शन जो है अपना मैच करता है, one by under root gamma g tan inverse under root gamma by g into V naught, है ना। तो देखेंगे कि ये वाला जो ऑप्शन है ये मैच कर रहा है, बाकी सारे जो है थोड़ा डिफरेंट है, ठीक।